नमस्कार, मैं हूं शालू बत्रा और आप देख रहे हैं Pal Pal. हिम्मत करने वालों की कभी हार नहीं होती, इसकी मिसाल कायम की है छोटे से किसान ईश्वर कुंडू ने। कैथल जिला के गांव कैलरम के एक छोटे से किसान ईश्वर कुंडू, जो कि केवल दसवीं पास हैं, ने अपनी कड़ी मेहनत और लगन से देश और विदेशों में अनेकों बड़े अवार्ड जीतकर यह साबित कर दिया है कि हिम्मत करने वालों की कभी हार नहीं होती। कई वर्ष पूर्व इस छोटे से किसान ईश्वर कुंडू ने अपने मन में यह ठान लिया कि उसने किसानों को जहर युक्त खेती से निजात दिलाने के लिए जैविक दवाइयाँ तैयार करनी है ताकि किसान जैविक खेती कर सकें। किसान ईश्वर कुंडू के इस जुनून ने उसे देश का एक बड़ा कृषि वैज्ञानिक बना दिया। ईश्वर कुंडू को देश के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम, कृषि मंत्री शरद पंवार सहित देश विदेश की बड़ी बड़ी हस्तियों और अनेकों संस्थाओं द्वारा उसे बड़े बड़े कृषि अवार्डों से नवाजा गया और लिम्का बुक में भी उसका नाम दर्ज हो गया। कृषि वैज्ञानिक ईश्वर कुंडू ने बातचीत में कहा कि वह शुरू में अपने आजीविका चलाने के लिए कीटनाशक दवाइयों की गांव में एक दुकान चलाया करता था, लेकिन एक दिन उसे इन जहरीली दवाइयों से नफरत हो गई और उसने जहरीली फसली दवाइयों के खिलाफ एक मुहिम छेड़ दी। उसने स्वयं जैविक खेती करनी शुरू कर दी और अन्य किसानों को भी जैविक खेती के लिए प्रेरित करना शुरू किया। उसने फसलों के लिए जैविक खादों और दवाइयों पर शोध करना शुरू किया और उसकी कड़ी मेहनत और लगन के फलस्वरूप उसे बड़ी सफलता हासिल हुई। उसने कई जैविक खाद और दवाइयाँ तैयार की, जिसके बलबूते पर वह एक छोटा सा किसान ईश्वर कुंडू एक बड़ा कृषि वैज्ञानिक बन गया। ईश्वर कुंडू ने देश और विदेश में होने वाले बड़े बड़े कृषि शोध संस्थानों में भी, कृषि शोध समारोह में भी भाग लिया और उसे जैविक कृषि वैज्ञानिक के तौर पर अनेकों बड़े अवार्ड मिले।